नमस्कार। आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा राजस्थान द्वारा प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु संचालित ज्ञान सुधा सक्सेस साथी यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए यहाँ मानक सामग्री उपलब्ध रहती है और हिंदी विषय में हम बात करते हुए पद्मावती समय पर ये हमारा अगला वीडियो है और इसमें हम पद्मावती भाग चार, इसमें हम करेंगे पद संख्या 25 से। 25 से चर्चा करने वाले हैं। विशेष रूप से पद्मावती समय, पृथ्वीराज रासो का पद्मावती समय सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा के पाठ्यक्रम में शामिल किया गया है। इस निमित्त इस पर केंद्रित रहते हुए इसकी व्याख्या, इसकी भाषा, इसकी विशेषताओं पर बात करते हुए हम पदों पर चर्चा कर रहे हैं।
पृथ्वीराज रासो के अगले पद पर चर्चा करने से पहले हम उसकी भाषा पर बात करना चाहेंगे। पृथ्वीराज रासो की प्रमाणिकता और अप्रमाणिकता को लेकर जो दो वर्ग बटे हुए हैं उन वर्गों ने घटना वैषम्य और काल वैषम्य और पात्र वैषम्य के साथ साथ जिस बात को लेकर अपने तर्क दिए हैं वह है भाषा वैषम्य। तो भाषा वैषम्य की दृष्टि से जब हम बात करते हैं तो उन पृथ्वीराज रासो की भाषा विविधता से परिपूर्ण है। इसकी वास्तविक भाषा क्या है इस पर बहुत सारे मतभेद हैं। इसमें अनेक रूपता है भाषा में, इसमें राजस्थानी के शब्द हैं, पंजाबी के शब्द हैं, अरबी फारसी, अपभ्रंश, ब्रज भाषा, इतने सारे शब्दों के प्रयोग देखकर ही इसे अप्रमाणिक मानने वाले विद्वान ये मानते हैं कि यह रचना बारहवीं या तेरहवीं शताब्दी की रचना न होकर सोलहवीं या सत्रहवीं शताब्दी की रचना है। भाषा के आधार पर इसे अप्रमाणिक मानने वाले जो समूह है जो विद्वानों का, उसमें एक नाम है पंडित गौरी शंकर ओझा। तो ये जो ओझा जी हैं, इन्होंने भाषा की विविधता के आधार पर इसको इसको इसकी भाषा को अप्रमाणिक माना है और इसे बाद की रचना माना है। और इसे जो प्रमाणिक रचना मानते हैं राज पृथ्वीराज रासो को, उनके अनुसार यह जो है वो राजस्थान का गौरव ग्रंथ है और वे बड़े तर्क देते हैं इसकी इसकी जो भाषा है उसकी उसके बारे में जो उसको अप्रमाणिक बताते हुए जो तर्क दिए गए हैं उनको, उनके जवाब में क्या तर्क देते हैं। श्याम सुंदर दास जो बताते हैं, वो कहते हैं, वो तर्क देते हैं कि शहाबुद्दीन गौरी से लगभग पौने दो सौ वर्ष पहले मोहम्मद गजनवी जो है वो भारत में लूट मार करने आ चुका था और मोहम्मद गजनवी गजनवी से भी 300 वर्ष पूर्व सिंध और मुल्तान पर मुसलमानों का आक्रमण हो चुके थे, उनके आक्रमण हो चुके थे और पंजाब भी मुसलमानी संस्कृति से प्रभावित था। और चंद बरदाई जो है वो लाहौर के निवासी थे और
बाल्यकाल में ही उनके अरबी फारसी के जो शब्द हैं उनके मस्तिष्क में प्रवेश करने लगे थे। इसी कारण चंद की भाषा में अरबी फारसी शब्दों का होना स्वाभाविक है। और यही तर्क देकर वो कहते हैं कि उसमें पंजाबी के शब्द भी आ सकते हैं, क्योंकि वो उनकी भाषा में रच बस गए थे, इसलिए उसमें पंजाबी के, अरबी फारसी के शब्द जो हैं वो भी देखने को मिलते हैं। एक पृथ्वीराज की भाषा भाषा को विविधतापूर्ण भाषा कहते हुए षट भाषा की संज्ञा भी दी जाती है। षट भाषा से क्या तात्पर्य है? षट भाषा से तात्पर्य है इसमें संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश, पैशाची, मागधी और शौरसेनी भाषा का प्रयोग। तो इसे षट भाषा इसलिए कहा जाता है। ये हमें ध्यान रखना होगा षट भाषा में कौन-कौन सी भाषाएं पृथ्वीराज रासो में प्रयुक्त करने के लिए विद्वान सहमत हैं, प्रयुक्त की गई हैं, इस बात से सहमत हैं। क्योंकि चंद बरदाई ने स्वयं लिखा है, उक्ति धर्म विशालस्य राजनीति नवरस षट भाषा पुराण च कुरान कथित मया। तो उनके अनुसार विसा जो धर्म है, राजनीति है, नवरस है, षट भाषा है, कुरान है, पुराण है, इन सब के चरित्र जो है उसमें पृथ्वीराज में देखने को मिलते हैं। इसीलिए वो इतना बड़ा महाकाव्य है और इन सब का चरित्र जो है वो उसमें दिखाई देता है। तो यहाँ पे उन्होंने षट भाषा का प्रयोग किया है और जो जो मुनि जिन विजय हैं उन्होंने भी भाषा पर टिप्पणी करते हुए चंद बरदाई को अपभ्रंश का कवि कहा है। तो इसलिए जो भाषा में हमें विविधता दिखाई देती है उसका कारण बताया है। जो प्रमाणिक मानते हैं उन्होंने अपने तर्क दिए हैं और जो अप्रमाणिक मानते हैं उन्होंने अपने तर्क दिए हैं। डॉक्टर राम कुमार वर्मा और मोतीलाल मेनारिया जो है वो चंद बरदाई को राजस्थानी कवि मानते हैं। इसी तरह से डॉक्टर नामवर सिंह, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा रासो की भाषा पिंगल भाषा मानते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल भी उस श्रेणी में आते हैं जिन लोगों ने पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक ग्रंथ माना है। रामचंद्र शुक्ल पृथ्वीराज रासो की भाषा पर टिप्पणी करते हुए कहते हैं कि भाषा की कसौटी पर यदि इस ग्रंथ को कसते हैं तो निराश होना पड़ता है, क्योंकि वह बिल्कुल बेठिकाने है। उसमें व्याकरण आदि की कोई व्यवस्था नहीं है। दोहों और कुछ-कुछ कवितों की भाषा तो ठिकाने पर है, पर त्राटक आदि छोटे छंदों में तो कहीं-कहीं अनुस्वारांत शब्दों की ऐसी मनमानी भरमार है जैसे किसी ने संस्कृत प्राकृत की नकल की हो। तो इस तरह से पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानने वालों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का नाम भी है और उन्होंने भाषा को लेकर भी पृथ्वीराज रासो की भाषा को कटघरे में खड़ा किया है। षटविध भाषा कहा जाता है, हमने पहले बात की है। इसी तरह से जो अप्रमाणिक मानने वाले लोग हैं वो ये कहते हैं कि पृथ्वीराज रासो में भाषा का मनमाना प्रयोग है। इसमें जो है वो वर्ण जहाँ हस्म होने चाहिए थे वहाँ अपने आप ही कवि ने दीर्घ कर दिए हैं और दीर्घ से वो कई बार ह्रस्व भी कर देते हैं। इस तरह से बहुत सारी जो भाषा को लेकर विभिन्न विभिन्न टिप्पणियाँ, विभिन्न विभिन्न मत जो हैं वो हमें सुनने को मिलते हैं और इन सारे मतों को प्रतियोगिता की दृष्टि से हमें ध्यान रखना चाहिए कि किसने पृथ्वीराज भाषा भा, पृथ्वीराज रासो की भाषा को लेकर क्या कहा है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पृथ्वीराज रासो के पद्मावती समय पर। पद्मावती समय छंद संख्या 25, आइए देखते हैं।
सोधि जुगति को कंत कियो तब चित्त चहो दिस, लयो विप्र गुरु बोल कही समुझाए बात तस, नर नरिंदम नरपति बड़े गढ़ दुर्ग असेसह, सीलवंत कुल सुध देहु कन्या सुनरेसह, तब चलन देहु दुज्जह लगन, सगुन बंद ही अपतन, आनंद उच्छा समुदह सिशर, बजत नद निशान घन।
इस पद के माध्यम से कवि क्या कह रहे हैं, आइए देखते हैं। वो कहते हैं सोधि जुगत को कंत कियो तब चित्त चहो दिसी। इससे पहले तक की कथा हम याद करते हैं तो जो पद्मावती है उसके उसके विवाह के लिए जब राजा विजयपाल को और उनकी पत्नी को अर्थात पद्मावती के माता-पिता को चिंता होती है तो फिर वो उपाय खोजते हैं कि किस प्रकार से उसके लिए उचित वर की तलाश की जाए।
राजा विजयपाल की वर विषयक चिंता चिंता निवारण के निमित्त कुलगुरु को बुलाने और विवाह पक्का करने के लिए जो भी उपयुक्त सामग्री दी जानी चाहिए वो जो देते हैं उसका वर्णन इसमें किया है। और कहते हैं कि सोधि जुगत को कंत कियो तब चित्त चहो दिसी, कि राजा विजयपाल ने अपनी बेटी पद्मावती के लिए उचित वर की, उपयुक्त वर की तलाश में अपने मन को कि वो तब चित्त चहो दिसी, अपने मन को चारों दिशाओं में दौड़ाया। अर्थात यह सोचा कि पद्मावती के लिए कौन सा राजा उपयुक्त वर हो सकता है, उन्होंने नजर दौड़ाई चारों तरफ। लयो विप्र गुरु बोल, और इस असमंजस में ही उन्हें कुछ समझ नहीं आया, उन्हें कुछ नहीं सूझा, तो उन्होंने अपने कुलगुरु, विप्र गुरु, कुलगुरु, राजपुरोहित, राज, राज दरबार के जो ब्राह्मण थे कुलगुरु, उनको बुलवाया और कही समुझाए बात तस, और उनको अपनी बात इस प्रकार से समझाते हुए उन्होंने कही कि नर नरिंदम नरपति बड़े गढ़ दुर्ग है अशेष, कि इस
इस सृष्टि में, इस संसार में जहाँ पर भी जो है नर नरिंदम नरपति, जो जो राजा सबसे श्रेष्ठ राजा हो, नर नरिंदम मनुष्यों में इंद्र के समान हो, जो मनुष्यों में इंद्र के समान सर्वश्रेष्ठ गुणों से संपन्न हो, नरपति नरपति नरेश हो, राजा हो, बड़े गढ़ दुर्ग है अशेष है, जिसके पास बड़ा किला हो, असंख्य दुर्ग हो और शीलवंत शीलवान हो, कुल शुद्ध शुद्ध कुल का हो, देहु कन्या सुनरेश है, ऐसे श्रेष्ठ राजा को मेरी कन्या सौंप दो, मेरी कन्या देने का उपाय करो। और आगे क्या कहते हैं, तब चलन देहु दुज्जह लगन, तब राजा ने कुलगुरु को चलने की आज्ञा दी और उसके हाथ में लगन दिया। देहु दुज्जह लगन, ब्राह्मण को लगन दिया। सगुन बंद ही अपतन, सगुन की सामग्री जो कुछ भी ऐसे में दी जा सकती है, टीका सामग्री जो भी होती है, टीके की सारी सामग्री, रोली आदि जो है वो उन्होंने उसके हाथ में ही हपतन, अपतन मतलब सौंप दिया, उसके हाथों में सौंप दिया। और आनंद उछा समुद्र है शिशर बजत नद निशान गन, और यह समाचार मिलते ही समुद्र शिखर में कि कि पद्मावती के लिए उचित वर की तलाश प्रारंभ कर दी गई है और शीघ्र ही पद्मावती का विवाह होगा। यह खबर समुद्र शिखर में मिलते ही समुद्र शिखर में चारों ओर आनंद व उत्साह का वातावरण छा गया। बजत नद निशान घन, और वहां पर प्रचंड ध्वनि के साथ में घनघोर नगाड़े बजने लगे। फिर से वही है कि जब भी इस तरह के उत्साह का वातावरण होता है तो वहां नगाड़ों की उपस्थिति जो है वो अवश्य होती है। तो इस तरह उन्होंने बताया है कि कैसे एक राजा विजयपाल जो हैं अपने पिता होने का धर्म निभाने के लिए तत्पर हैं और अपने पुत्री पद्मावती का कन्यादान करने के लिए अपने राजपुरोहित को बुलाते हैं, उन्हें आदेश देते हैं और उनकी क्या इच्छा है, क्या वो वर, कैसा वर चाहते हैं, वो उसको बताकर ये सौंपते हैं लगन की सामग्री, टीका, रोली आदि, और फिर उनको वहाँ से प्रस्थान करने की आज्ञा देते हैं। इस तरह एक प्रकार से वो पद्मावती की सगाई पक्की करने के लिए ही, वागदान करने के लिए ही राजपुरोहित को वहाँ से भेजते हैं, आज्ञा देते हैं, निर्देश देते हैं, आवश्यक निर्देश देकर भेजते हैं। अगला पद देखिए क्या है, सवा लश उत्तर सयल कमाऊ गढ़ दुरंग, राजत राज कुमुदमणि है गए द्रिब अवंग। जब पद्मावती के लिए उचित वर की तलाश करते हैं राजपुरोहित तो वो किसे उचित वर के रूप में तय करते हैं, वागदान किसके साथ करना तय करते हैं, ये इसका वर्णन यहाँ पे किया गया है कि सवालश, सवालश अर्थात शिवालिक, उत्तर सयल, उत्तर दिशा में शिवालिक नामक जो पर्वत श्रेणियां हैं वहाँ पर कुमाऊं गढ़ दुरंग, वहाँ पर एक बहुत ही दुर्गम किला है कुमाऊं नाम का। राजत राज कुमुदमणि, उस कुमाऊं नाम के दुर्ग पर राजा कुमुदमणि राज्य करते हैं। हाय गए द्रव्य अभंग, और वे राजा बहुत संपन्न हैं, समृद्ध हैं, वैभवशाली हैं और उनके पास असंख्य मात्रा में घोड़े, हाथी और द्रव्य है। द्रव्य मतलब संपत्ति है, द्रव्य से यहाँ मतलब है संपत्ति से। तो उनके पास असंख्य मात्रा में घोड़े हैं, हाथी हैं और संपत्ति है, अर्थात वे बहुत ही वैभवशाली और समृद्ध राजा हैं। चंद बरदाई की वर्णनात्मकता जो है वो अपने आप में बहुत विलक्षण है। वर्णनात्मकता के लिए जाने जाते हैं। वर्णनात्मक शैली जो है उनकी बहुत ही प्रसिद्ध रही है। अगली पंक्तियों में वो कहते हैं, नारिकेल फल परठी दुज, चौक पूरी मणिमुत्ती, दई जो कन्या वचन बर अति आनंद करी जुत्ती। वो कहते हैं इस तरह से जब राजपुरोहित को यह सुनिश्चित हो जाता है कि राजा कुमुदमणि शिवालिक की पर्वत श्रेणियों में विद्यमान कुमाऊं नामक दुर्ग के राजा कुमुदमणि जो हैं वो पद्मावती के लिए उचित वर होंगे, तो वो क्या करते हैं, नारिकेल फल पर परठी दूजी, कि वो नारियल के फल को स्थापित करते हैं और ब्राह्मण जो हैं, राजगुरु जो हैं, वे राजगुरु कुलगुरु जो हैं वो नारियल के फल को वहाँ पर स्थापित करते हैं। और चौक पूरी मणि मुत्ती, और मणियों और मोतियों से चौक को पूर कर दई जो कन्या वचन वर, और उस वर को कन्या देने का वचन देते हैं। अति आनंद करी जुत्ती, अत्यंत आनंद के साथ और युक्तिपूर्वक, युक्तिपूर्वक मतलब बाकायदा विधि विधान से, पूरे पूजा पाठ के साथ विधि विधान से वो राजा कुमुदमणि के साथ में पद्मावती के वागदान संस्कार को संपन्न करते हैं। वागदान से यहाँ तात्पर्य क्या है? सगाई से। सगाई की जो विधि होती है उसको वो पूरे मंत्रोच्चार के साथ, पूरे पूजा पाठ के साथ में वहां पर संपन्न करते हैं। आगे क्या वर्णन कर रहे हैं वो कि विहसिती विहसित वरम लगन लिन्नो नरिंदम, बजी द्वार द्वार सु आनंद दुंदम, गडनम गणपति सब बोली नुनते, आइए भूप सब कुटुंब सजुते। कि जब राजपुरोहित ने उन्हें वागदान संस्कार संपन्न कर दिया तो राजा कुमुदमणि जो हैं उन्होंने भी विहसित, विहसित से तात्पर्य है हंसते हुए, अर्थात बड़ी प्रसन्न मन के साथ में, बड़े हास्य के साथ में उन्होंने नरिंदम, नरों में जो इंद्र के समान है राजा कुमुदमणि, जो वर के रूप में वागदान संस्कार जिनके साथ संपन्न किया गया है, उन्होंने सारी लगन की सामग्री को स्वीकार किया।
अर्थात उस रिश्ते को, उस नाते को, उस वागदान को उन्होंने अपनी स्वीकृति दी, सम्मान दिया। बजी द्वार द्वार सु आनंद दुंदम, और इस तरह से द्वार द्वार में आनंद की धुंध भी बजने लगी। चारों ओर हर्ष और उल्लास का वातावरण छा गया। और फिर आगे कहते हैं, गढ़नम गढ़पति सब बोली नुनते, और राजा कुमुदमणि ने अपने आसपास के सभी दुर्गों के जितने भी श्रेष्ठ दुर्गपति थे, सभी राजा थे, उनको नुनते, नुनते अर्थात न्योता दिया, उन्हें निमंत्रित किया, उन्हें आमंत्रित किया। और आइए भूप सब कुटुंब संजूते, और जिन जिन को भी राजा कुमुदमणि ने निमंत्रित किया था वे सभी वहाँ पर अपने अट, अपने कुटुंब के साथ वहाँ पर उपस्थित हुए, वहाँ पर पधारे। कुटुंब संजुते, कुटुंब सजुते, सजुते मतलब संयुक्त रूप से, अर्थात संयुक्त रूप से अपने अपने कुटुंब के साथ इस मंगल वेला में कुमुदमणि को शुभ शुभकामनाएं देने के लिए वे सभी दुर्गपति जो हैं वो वहाँ पर उपस्थित हुए। अगला पद है, चले दस सहस असवार जानम, पूरिय पैदल तैतीस स्थानम, मंत मद गलित स पंचदंती, मनोसाम पहाड़ बुगपति पंती। इस तरह से जब कुमुदमणि की बारात आगे बढ़ती है तो वो उस बारात का वर्णन करते हुए चंद कवि कहते हैं कि चले दस सहस असवार जानम, कि दस हजार जो राजा कुमुदमणि की जो सेना है, जो बारात है, उसमें कितने सैनिक हैं, उनका वर्णन करते हुए वो कहते हैं कि राजा कुमुदमणि जो हैं वो अपनी बारात को सजाकर रवाना होते हैं और उनके साथ दस हजार घुड़सवार, सहस असवार घुड़सवार और जानम रथ सेना, रथ सेना मतलब इतने जो उनके सैनिक थे उनके साथ में थे। और पूरी पैदल तैतीस स्थानम, और पैदल सैनिक इतने थे कि उनसे तीस पड़ाव पूरी तरह से भर जाएं, पूरी तरह से परिपूर्ण हो जाएं, इतने सैनिक थे। और मंत मद गलित स पंचदंती, और इसके साथ साथ में तैतीस जो स्थान और मंडलों से आए हुए जो सैनिक थे, इसके साथ ही पाँच सौ पंच सै पंच सै पंच अर्थात पाँच सौ ऐसे ऐसे हाथी थे जिनके मंत मद गलित, मंत मद गलित जिनके मस्तिष्क के बगल वाले भाग में कुंभस्थल में सदैव मद झरता रहता है। ऐसे उत्तम कोटि के हाथी जिनके दंती, जिनके विशेष दांत थे, बहुत प्रसिद्ध होते हैं, बहुत बहुमूल्य होते हैं हाथियों के दांत। तो वैसे ऐसे सफ़ेद लंबे दांतों वाले और ऐसे विशिष्ट श्रेणी के, उच्च श्रेणी के हाथी जो हैं वो 500 हाथी भी उनकी बारात में, उनकी सेना में शामिल है। और उन हाथियों को देखकर ऐसे लगता है, उनके दांत को देखकर, उन हाथियों की विशाल काया को देखकर ऐसे लगता है मनो साम पहाड़ बुग पंक्ति पंक्ति, कि मानो श्याम श्याम काले काले पहाड़ के ऊपर बगुलों की पंक्तियों की पंक्तियाँ विराजमान हों। वे सारे हाथी जब एक साथ बढ़ते हैं और उनके जो आकार है, काला आकार है, श्याम वर्णी है हाथी, तो काला आकार जो है वो पहाड़ का झलक देता है, पहाड़ के समान प्रतीत होता है। और उनके जो दांत हैं, सफ़ेद दांत, वो सफ़ेद हाँ दांत ऐसे लगते हैं कि बगुलों की पंक्तियाँ उन पहाड़ों पर बैठी हैं। बहुत सुंदर यहाँ पर उत्प्रेक्षा का प्रयोग जो है वो कवि ने किया है। अगला पद भी चंद बरदाई की वर्णनात्मक शैली को ही दर्शाता है। और फिर से वो जब किसी भी राजा की सेना का वर्णन करते हैं तो वो उनकी वर्णनात्मक शैली जो है वो और ज़्यादा निखर कर सामने आती है। यहाँ पर भी जो राधा राजा कुमुदमणि हैं उनकी बारात का वर्णन कर रहे हैं, उनकी सेना का दल दल बल का वर्णन यहाँ पर कवि कर रहे हैं। और वो कहते हैं कि चले अग्गी तेजी जो तत्ते तुषारम, कि उनकी बारात के आगे चलने वाले जितने भी घोड़े हैं, तत्ते तुषारम, वे सभी तु, तुषार देश के तीव्रगामी घोड़े हैं, कोई साधारण घोड़े नहीं हैं और बड़े तीव्रगामी, तीव्र गति से चलने वाले हैं, इसलिए वो बारात के आगे आगे चल रहे हैं। चौवर चौरासी जो साकती भारम, और ये घोड़े अपने भार में बड़े शक्तिशाली हैं, बड़े मजबूत कद काठी के हैं। और साथ ही चौवर उनकी गर्दन पर जो है घुंघरू बंधे हुए हैं और चौरासी नामक जो आभूषण है वो उनके पैरों में सुशोभित होता है। तो हमें यह ध्यान रखना होगा कि गर्दन में धारण किए जाने वाला जो आभूषण है उसको यहाँ पर उन्होंने चौवर कहा है और पैर में धारण किए गए आभूषण आभूषण को उन्होंने चौरासी कहा है, चौवर और चौरासी। कंत नग नूपम अनोपम सुलालम, और उन्होंने उनके जो घोड़े हैं उनके कंठ पर अत्यंत सुंदर अनुपम रत्न और लालों से जड़ी हुई जो कंठियां हैं वो पड़ी हुई हैं, और कंठियां धारण कर रखी हैं, कंठियां उनको पहना रखी हैं। सुलालम, सुंदर जो लाल हैं, रत्न हैं, लालों से और रत्नों से जड़ी हुई हैं। और रंग पंच रंग ढलकतम ढालम, इन घोड़ों की पीठ पर पांच रंगों से सजी हुई ढालें हैं, आकर्षक ढालें हैं, सुंदर ढालें सुशोभित हो रही हैं। और जैसे ही ये घोड़े चलते हैं वैसे ही ढालें भी तीव्र गति से जल चलने के कारण निरंतर हिलती रहती हैं। और ढलकतम ढालम, इसी हिलने के बिंब को कवि ने प्रस्तुत किया है, ढलकतम ढालम। ढलकतम ढालम से मतलब क्या है कि जैसे ही घोड़े गति में आते हैं वैसे ही उनकी वो जो रंग बिरंगी जो ढालें हैं वो भी हिलने लगती हैं और ज़्यादा सुंदर दिखाई देती हैं। कुछ विद्वान चंवर को गले में नहीं सिर में धारण किया गया आभूषण भी बताते हैं, तो इसके संबंध में भी मतभेद है। चंवर है, चौरासी है और कंठियाँ हैं। ये घोड़े जो वो विशिष्ट घोड़े हैं तुषार देश के, उनके द्वारा धारण किए गए, उनको पहनाए गए आभूषण हैं। अगला पद है पंचसुर साबत वाजिन वाजम सहस सहनाय मृग मोहि राजम समुद्र सिर शिशर उत्साह छाहम रचित मंडम तोरणम श्रीयगाहम। अब देखिए किस तरह से कवि बड़ी कुशलता से दृश्य भी बदल देता है। पहले तक का दृश्य कुमुदमणि की सेना का, बारात का है। अब इसमें वर्णन कर रहे हैं समुद्र शिखर में क्या गतिविधियां हो रही हैं। पंचसुर साबत वाजिन वाजम, समुद्र शिखर में चारों ओर पंच प्रकार के बाजे जो हैं वो बज रहे हैं और उनकी विभिन्न प्रकार के स्वर लहरियां सुनाई दे रही हैं। और सहस सहनाए मृग मोही राजम, और वो स्वर लहरियां जो पंचवाद्य की बज रही हैं, पांच प्रकार के वाद्य यंत्र, ताल, तंत्री, नगाड़ा, झांझ, तुरही, ये जो सुनाई दे रहे हैं, उनके साथ जो स्वर लहरियां निकल रही हैं वो वो ऐसे प्रतीत होती हैं हजारों ऐसे वो वो अपनी स्वर लहरियां बिखेर ही रही हैं। साथ में ही इस इस वातावरण को और ज़्यादा सम्मोहित कर देने वाली हजारों शहनाइयों का संगीत भी चारों ओर गूंज रहा है। और ऐसी ऐसी शहनाइयों की मधुर ध्वनि, हजारों शहनाइयों की मधुर ध्वनि ऐसी जो मृग मोही राजम, जो मृग को भी मोहित कर दे, वो इतनी सुंदर लग रही हैं, इतनी सुरीली सुनाई दे रही हैं। समुद्र सिर शिशर उत्साह छाहम, इस तरह से समुद्र शिखर में चारों ओर उत्साह ही उत्साह छाया हुआ है, आनंद और उत्साह का वातावरण छाया हुआ है। रचित मंडप तोरण श्रिय गायम, और पूरे नगर में चारों ओर बहुत ही सुंदर मंडप रचाए जा रहे हैं और उनको बंधनवार से, बहुत ही सुंदर बंधनवार से सजाया जा रहा है। श्रिय गाहम, श्रिय गाहम मतलब अपार शोभित होने वाले बहुत सुंदर तोरण, बंधनवार मंडप, मंडपों की रचना की जा रही है बहुत सुंदर, और उनको बंधनवार से सजाया जा रहा है। अब फिर से दृश्य बदलता है, देखिए। पद्मावती बिलशी बर बाल बेली, कही कीर सो बात तब हो इकेली, झाट झटम जाहु तुम कीर दिल्ली सुदेश, बरम चहुआन जुआनु नरेश। अब फिर से दृश्य बदलता है और पद्मावती की क्या स्थिति है ऐसे में उसका वर्णन कवि कर रहे हैं, क्योंकि पद्मावती जो है वो पृथ्वीराज को अपना पति मान चुकी हैं, अपना प्रिय मान चुकी हैं। तो वो कहती हैं पद्मावती बिलशी बर बाल बेली, पद्मावती जो है बिलशी व्याकुल है, विलाप करती है, बर बाल बेली नवीन लता के समान, नवीन लता के समान वह श्रेष्ठ बाला विलाप करती है, व्याकुल है। कहीं कीर सो बात तब हो अकेली, और वो फिर एकांत में ले जाकर, एकांत पाकर जो पद्मावती है वो तोते से अपने मन की बात कहती है। झटम जाहु तुम कीर दिल्ली सुदेशम, और क्या कहती है कि तुम बहुत शीघ्रता से, तोते तुम बड़ी शीघ्रता से दिल्ली सुदेश में जाओ, दिल्ली नामक सुंदर प्रदेश में जाओ। बरम चौहान जुआनो नरेशम, और श्रेष्ठ चौहान वंशी राजा पृथ्वीराज को यहाँ पर बुलाकर लाओ। आनो नरेशम, आनो नरेशम मतलब आने के लिए कहो, अर्थात उनको यहाँ पर बुला के लाओ। तो पद्मावती की जो मनस्थिति है उसका भी बड़ा सुंदर चित्रण यहाँ पे, मनोवैज्ञानिक चित्रण कवि चंद बरदाई ने इस पद के माध्यम से किया है। अगला पद है, आनो तुम्हें चहुवान बर अरु कही यह संदेश, सांस शरीर ही जो रहे प्रिय पृथ्वीराज नरेश। अब वो एकांत वार्ता क्या करती है, तोते को क्या संदेश देकर भेजती है। आनो तुम्हें चहुवान वर, तुम चौहान वंशी श्रेष्ठ राजा पृथ्वीराज को बुलाकर लाओ। आनो, आने का कहो, बुलाओ। अरु कही यह संदेश, और उन्हें जाकर मेरा ये संदेश कहो। सांस शरीर ही जो रहे प्रिय पृथ्वीराज नरेश। ये बात वो पहले भी कह चुकी हैं कि जब तक मेरे शरीर में एक भी श्वास शेष है, मैं प्रिय, मैं अपना प्रिय पृथ्वीराज को मान चुकी हूँ। राजा पृथ्वीराज ही मेरे प्रिय हैं, वही मेरे पति होने के अधिकारी हैं, मेरे लिए वही मेरे पति स्वरूप हैं। यहाँ तक जो पद्मावती की व्याकुलता, उसकी जो मनोदशा है उसका वर्णन किया गया है। एकांत में वो तोते से क्या कहती है इसका वर्णन, उसके बाद पृथ्वीराज के पास संदेश प्रेषण की स्थिति का वर्णन करने के पश्चात कवि चंद बरदाई अगले पद में क्या कह रहे हैं। प्रिय पृथ्वीराज नरेश जोगलिहि कग्गर दीनो, लगुन वरग रचि सरब दिन द्वादश शशिलीनो। सै अरु ग्यारह तीस सास संवत परमान है, जोवनी कुल सुध बरनी बर रशहु प्राण है। दिशंत दिष्ट उच्चरिय वर एक पलक विलंब न करिए, अलगार रयन दिन पंचमही ज्यों रुक्मण कन्नर वरिये। इस तरह से वो आगे क्या कहते हैं कि उसी चीज को दोहराते हुए प्रिय पृथ्वीराज नरेश, पद्मावती कहती है कि राजा पृथ्वीराज ही मेरे प्रिय हैं और वही मेरे पति होंगे। जोगली ही कग्गर तीनों, वह योग बनाती है, योग कुंडली पूरी बनाकर लिखती है योग, और वह कागज जो है देती है कि तुम जो है वो राजा को सौंप देना। और क्या लिखती है उसमें, लगुन वरग रचि सरब, उसने लगन कुंडली सारी रचना करी। दिन द्वादश शशिलीनो, कि द्वादश के दिन जब शशिलीनो अर्थात शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष की द्वादश, सै अरु ग्यारह तीस शास संवत परमान है, और ग्यारह सौ तीस साश संवत, शक संवत परमान है वैशाख मास, ग्यारह सौ तीस शक संवत वैशाख मास शुक्ल पक्ष द्वादशी तिथि।
जोविनी कुल शुद्ध वरनी वर रसहु प्राण। अगर आप इस युवती को, इस स्त्री को शुद्ध कुल की मानते हैं तो आप इसका वरण कीजिए और वर के रूप में यहाँ पधार कर इसके प्राणों की रक्षा कीजिए। दिशंत दिष्ट उच्चरिय वर, एक पलक विलंब न करिए। और फिर बार बार उल्लेख करती है कि जिस दृष्टि, जिस जिस घड़ी आप इसका उच्चारण करें, मेरे संदेश को पढ़ें, एक पल भी विलंब न करें, एक घड़ी के लिए भी आप देरी न करें। अलगार रयन दिन पंचमही ज्यों रुक्मणी कन्नर वरिये। और क्या अंतिम उसमें संदेश देती है कि अलगार रयन दिन पंचमही, गुप्त रूप से पाँच दिन रात के भीतर आप यहाँ पर पहुँचें और उसी प्रकार से पद्मावती को अगर आप शुद्ध कुल की समझते हैं, उसी प्रकार से उसका वर्ण कीजिए जैसे श्री कृष्ण ने रुक्मणी का वर्ण किया था। जिस तरह से रुक्मणी का वर्ण किया, वैसे ही आप भी आकर मेरा वर्ण कीजिए। तो यहाँ पर बड़े सुंदर तरीके से पद्मावती संदेश भेजती है पृथ्वीराज के पास तोते के माध्यम से और पूरा वर्णन करती है। ये हमें याद रखना होगा। 1130 शक संवत वैशाख मास शुक्ल पक्ष द्वादशी तिथि। और आगे भी वो और संकेत करती है। बहुत सुंदर उनका पद और महत्वपूर्ण पद माना जाता है। आगे जो और क्या संकेत करती है, जो रुक्मणी कन्हर वरी ज्यों वरी संभरी कांत, शिव मंडप पश्चिम दिशा पूजी समय सप्रांत। वो कहती हैं कि हे सांभर नरेश, संभरी कांत, त्यों ज्यों वरी, कि आप उसी प्रकार से मेरा वर्ण करो जैसे श्री कृष्ण ने रुक्मणी का किया था। शिव मंडप पश्चिम दिशा कहाँ पर? सब बता दिया, तिथि बता दी, दिन बता दिया, लेकिन आना कहाँ पे है? वो कहते हैं शिव मंडप पश्चिम दिशा, कि पश्चिम दिशा में स्थित शिव मंदिर में पूजी समय संप्रांत, प्रातःकालीन पूजा के समय आप आकर मेरा वरण करो, ठीक वैसे। हे सांभर नरेश, ठीक वैसे वर्ण करो जैसे श्री कृष्ण ने रुक्मणी का किया था। इस तरह से वो कृष्ण और रुक्मणी की कथा की ओर भी संकेत करते हैं और जो है संके, संकेत करती है और स्थान बताती है कि गौरी पूजन और शिव मंदिर में वर्ण का उल्लेख यहाँ पर उन्होंने किया है।
लह पत्री सुख यों चल्यो उड़ियो गगन गही वाव, जह दिल्ली पृथ्वीराज नर अठ जम में जाव। इस तरह से पूरा जो है वो शुक जो है वो भी पद्मावती की मनस्थिति को समझते हुए उसी अनुसार कार्य करता है। और लय पत्री, उस पत्र को लेकर तोता यूं चलो, वह शुक जो है वो इस प्रकार से चला, उड़ियो गगन वही वाह, आकाश में हवा के रुख को पकड़कर वो बड़ी तीव्र गति से उड़ चला, रुख पकड़कर आकाश मार्ग से वो अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने लगा। जह दिल्ली पृथ्वीराज नर, और राजा दिल्ली के राजा पृथ्वीराज के पास में वो आठ प्रहर के बीच में, 24 घंटे के बीच में ही वहां पर पहुंच गया।
हवा के रुख से संकेत ये है कि हवा का रुख भी दिल्ली की दिशा की तरफ था और हवा के रुख को उसने पकड़ लिया और वायु के रुख के अनुकूल होने के कारण ही शुक जो है वो तेजी के साथ में उड़ने लगा। तो हवा के रुख को पकड़ कर जो है यहाँ पर उन्होंने एक प्रयोग यहाँ पर किया है भाषा में। अगला पद है दिय कग्गर नृपराज कर बुली बंचिय पृथ्वीराज, सुख देशत मन में हंसे कियो चलन को साज। कि जैसे ही तोते ने वह कागज राजा के हाथ में दिया, बुली बंची है पृथ्वीराज, राजा पृथ्वीराज को बांचने के लिए बोला, पढ़ने के लिए बोला। शुक को देखते ही मन में हंसे, मन में आनंदित हुए, कियो चलन को साज, और उन्होंने तुरंत ही चलने की तैयारी प्रारंभ कर दी। उहे घड़ी उही पलनी उहे दिन बेर उहे सजी, सकल सूर सामंत लिए तब बोली बम्ब बजी। अरु कवि चंद अनूप रूप सरसै बर कह बहु, और सेन सब पछ सहस सेना तिय सशहु। चामुंड राय दिल्ली धर है, गणपति करी गढ़ भार दिए, अलग राज अलगार राज पृथ्वीराज तब पूर्व दिश तब गमन किए। अब क्या प्रतिक्रिया होती है राजा पृथ्वीराज की जैसे ही उनको पत्र मिलता है, उसका वर्णन यहाँ पे किया है। उह घड़ी उह पलनी, कि उसी क्षण उसी पल, उह दिन बैर उहे सजी, उसी समय बेर, उसी समय उन्होंने तैयारी प्रारंभ कर दी। सकल सूर सामंत लिए सब बोली बम्ब बजी, अपने सारे जो दरबारी जो मंत्री थे, जो सामंत थे, उन सबको उन्होंने बुला लिया तुरंत। कैसे? बम्ब बजी, बम्ब बजी मतलब शंख बजाकर, एक तरह से विशेष प्रकार की जो ध्वनि है जिसको बजाकर संकेत किया जाता है कि कोई विशिष्ट स्थितियां हैं जिसके कारण सभी मंत्री, सभी दरबारी सामंत जो है वो तुरंत उपस्थित हो जाते हैं। अरु कवि चंद अनूप रूप सरसै बर कह बहु, और उस समय वो अपने अनुपम मित्र चंद बरदाई को भी बुलाते हैं जो कवि हैं और जो सुंदर रूप व सरस व्यक्तित्व के अनेक प्रकार से वर्णन करते हैं। रूप सरसै बर कह बहु, बहुत सुंदर तरीके से कहते हैं, बहु विविध प्रकार से। यही कविता का कौशल है, क्योंकि वो कवि हैं इसलिए अपने कौशल में पारंगत भी हैं। और सेन सब पक्ष, बाकी सारी सेना को पीछे छोड़कर सहस सेना तिय सशहु, और अपने साथ जो है केवल तीन हजार सैनिकों को अपने साथ में लेकर जो पृथ्वीराज हैं वो तैयारी करते हैं, चल, चलने का प्रस्थान की तैयारी करते हैं। और क्या करते हैं तैयारी? चामुंड राय दिल्ली धरे, चामुंड राय को वो दिल्ली का गणपति नियुक्त करते हैं। गणपति करी गढ़ भार दिए, गणपति नियुक्त करके उसे गढ़ की जिम्मेदारी, उसकी सुरक्षा का दायित्व चामुंड राय को सौंपा। और अलगार राज पृथ्वीराज तब पूरब दिश तब गमन की है। इस तरह से राजा पृथ्वीराज ने बिल्कुल गुप्त रूप से अलगार, क्योंकि उस पत्र में भी यही संकेत दिया था पद्मावती ने, तो राजा पृथ्वीराज भी अपनी तैयारी को गुप्त रखते हुए गुप्त रूप से ही पूर्व दिशा की ओर पूर्व दिश तब गमन किए।
राजा पृथ्वीराज ने पूर्व दिशा की ओर अर्थात समुद्र शिखर जाने के मार्ग पर प्रस्थान किया। जादिन, अगला पद है, जादिन शिशर बारात गए तादिन गए पृथ्वीराज, ताही दिन पातशाह को भई गजने आवाज। और आ, संयोग है कि जिस दिन राजा कुमुदमणि की बारात समुद्र शिखर में पहुंचती है, जादिन शिशर बारात गए तादिन गए पृथ्वीराज, उसी दिन पृथ्वीराज भी वहां पर पहुंच जाते हैं। ताही दिन पादशाह को, और उसी दिन पातिशाह, पतिशाह मतलब बादशाह, बादशाह शहाबुद्दीन गौरी को भी भई गजनी आवाज। गजनी में यह समाचार मिल जाता है कि राजा पृथ्वीराज जो हैं अपने कुछ सैनिकों के साथ में दिल्ली से बाहर गए हैं। तो ये समाचार जो गजनी है, गजनी, गजनी है वहाँ पर विद्यमान शहाबुद्दीन गौरी तक भी पहुँच जाता, पहुँच जाता है। और आगे का पद क्या है? सुनी गजने आवाज चढ़ियो सहाबदीन बर, बुरासान सुल्तान कास कावली अमीर धुर, जंग जुरन जालिम जुझार, बुझ सार भार भुअ धर धमकी भजी शेष गगन रवि लुप्पी रैन हुए, उलटी प्रवाह मनु सिंधु सर रुकी राह अड़ियो रही, तिही घरी राज पृथ्वीराज सो चंद वचन इही विधि कही है। अब यहाँ पर जैसे ही समाचार प्राप्त होता है बादशाह शहाबुद्दीन गौरी को, उसकी क्या प्रतिक्रिया होती है उसका वर्णन है। सुनी गजने आवाज, गजनी में शहाबुद्दीन चढ़ियो शहाबुद्दीन, शहाबुद्दीन गौरी को जैसे ही यह समाचार मिला कि पृथ्वीराज जो है वो अपने प्रमुख और वीर साहसी सैनिकों को लेकर समुद्र की ओर प्रस्थान करता है, कर रहा है। इस प्रस्थान को यद्यपि पृथ्वीराज ने गुप्त रखा था, लेकिन फिर भी यह सूचना शहाबुद्दीन को पहुंच जाती है और पृथ्वी की पृथ्वीराज जो है समुद्र शिखर की ओर जा रहा है, तो वो शीघ्र ही वो भी भारत पर आक्रमण कर देता है। और कहता है चढ़ियो शहाबुद्दीन सर, और वो बताते हैं कि शहाबुद्दीन जो है वो चढ़ाई शुरू कर देता है, दिल्ली की ओर बढ़ना प्रारंभ कर देता है। शुरासान सुल्तान, अब यहाँ पर जो शहाबुद्दीन गोरी है उसकी सेना का वर्णन है। तो ये जो सेना वर्णन है, युद्ध वर्णन है, सेना वर्णन, इसकी भिन्नता को हमें समझना होगा। यहाँ पर उन्होंने शहाबुद्दीन गोरी की सेना का वर्णन किया है कि शुरासान सुल्तान की उसकी सेना में खुरासान के सुल्तान है, कास ताशकंद के, कावली काबुल के मीर धुर, धुरंधर मीर हैं, धुरंधर सरदार जो हैं वो उसकी अग्रणी सरदार जो हैं उसकी सेना में शामिल हैं। जंग जुरन झालिम जुझार, वो इतने कुशल हैं, इतने रण कौशल है उनके अंदर कि जंग जुरन, रण बांकुरे हैं, जंग में जुट जाने वाले, जालिम, युद्ध में बहुत जालिम, कठोर, जुझारू, संघर्ष करने वाले, अंतिम सांस तक, बुझ सार भार भू है, और जिनकी बुझाएं जो हैं वो उनकी भुजाएँ जो हैं वो धरती पर पृथ्वी का बोझ उठाने में भी सक्षम हो, इतनी उनकी ताकतवर भुजाएँ हैं। भुज सार भार भुए, भुजाओं का भार इतना है कि मानो वो सारी पृथ्वी के भार को उठा लेंगे। धर धमकी भजी शेष, और जैसे ही इतने रण बांकुरे मजबूत विशाल जो सैनिक हैं गज शहाबुद्दीन गौरी की सेना में जो शामिल है, वो जैसे ही आगे बढ़ते हैं, चढ़ाई की तैयारी करते हैं, धर धमकी धरती कांपने लगी और भुजी भजी शेष। अब देखिए कवि की कल्पना है, इसका प्रयोग भी उन्होंने अनेक बार किया है कि धरती जब कांपने लगती है तो कवि की कल्पना है कि ऐसे लगता है कि मानो शहाबुद्दीन गौरी की सेना के वीर सैनिकों के शौर्य से, उनके जालिमपन से डर के मारे जो धरती को धारण करने वाला शेषनाग भाग गया और इसी कारण धरती जो है वो कंपित होने लगती है। और गगन रवि लुप्पी रैन हुए, और आकाश में विद्यमान सूर्य भी मानो डर के मारे छिप गया है, लुप्त हो गया है, अंधकार छा गया है। कल्पना तो ये है कि वो इतने सारे मजबूत सैनिक जब एक साथ चलते हैं तो धरती में धमक होने लगती है और आ, उनकी उनके पैरों के चलने के कारण जो धूल उड़ती है वो चारों ओर अंधकार ही अंधकार मचा देती है, उसके कारण सूर्य लुप्त हुआ प्रतीत होता है। लेकिन कवि की कल्पना ये है कि डर के मारे मानो आकाश में विद्यमान सूर्य भी लुप्त हो गया और इस धरती को धारण करने वाला शेषनाग भाग गया, इसलिए धरती कांपने लगती है। उलटी प्रवाह मनो सिंधु सर रुकी राह अड़ियो रही, और जैसे ही आगे बढ़ते हुए पृथ्वीराज को के मार्ग में वो खड़ा हो गया तो ऐसे लगा कि मानो जो नदी का प्रवाह जो है वो उलट कर समुद्र की न बढ़ और न बढ़कर पीछे की ओर लौट रहा हो। वो एकदम से रास्ता रोक कर मानो खड़ा हो गया और सिंधु की तरफ जो है उसका प्रवाह जो था बढ़ना चाहिए था वो वापस लौटने लगा। वो इस तरह से उसके रास्ते को रोककर उमड़ती हुई जो नदी थी उसके रास्ते को रोक कर खड़ा हो गया कि वो जो प्रवाह है वो उल्टा बहने लगा। तिही घरी राजा पृथ्वीराज सो चंद वचन यही वधिक है। और पृथ्वीराज का रास्ता रोककर जब शहाबुद्दीन गौरी की सेना खड़ी हो गई तो जैसे समुद्र नदी के प्रवाह को रोककर खड़ा हो गया हो और नदी का जल उलट कर पीछे की ओर लौट रहा हो, तो शहाबुद्दीन जो है वो इस तरह से पृथ्वीराज की जो स्थिति है, शहाबुद्दीन के रास्ता रोकने की स्थिति है, उसको कवि चंद जो हैं वो राजा पृथ्वीराज से बताने लगे, इस प्रकार से बताने लगे। इस प्रकार उन्होंने इन वाक्यों में, इन बातों में, इन शब्दों के माध्यम से वो वर्णन किया है। कवि ने शहाबुद्दीन गौरी की सेना का वर्णन करने के, उसके वीर वीरता का वर्णन करने के साथ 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 शहाबुद्दीन गौरी की सेना की निर्ममता का वर्णन भी किया है कि वो कितने जालिम हैं और कितने निर्मम हैं। और इस प्रकार से यहाँ तक जो शहाबुद्दीन गौरी और पृथ्वीराज का जो आमना सामना होता है वहाँ पर उन्होंने वर्णन किया है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।